दम नहीं है, खोकला हो गया है तू, तेरी आखो में डर दिखेला है जेशो को जेशो को, जेशो को, जेशो को, जेशो को, जेशो को मेरा फैवरेटी एएट धिखाँ मेरे दीर फगत सिंग शेरा मेरे बोला है बंडारी करे नंदी किस्सा वारी संबुना आप करे और जंगरना आप करे जय हनुमान जय हनुमान पवन पुत्र हनुमान दिगडी मेरी बना दो है संतक मोचन हनुमान जय हनुमान जय हनुमान पवन पुत्र हनुमान जी नहीं रहे, सिर्फ पिता जी का कंदा मुस्लिम था, बाकी सारे कंदे हिंदू थे, मौलवी साव आये, साथ में कुछ दाड़ी वाले लोग भी आये थे, मजभ़ की बाते सिका रहे थे, ये लोग हमारे नहीं है, इन से दूर रहो, मुझे लगा पिता जी बहुत भोले हैं इनकी बातों पर जान मत देना, ये लोग भी हमारे हैं, और ये हिंदूस्तान भी हमारा है, मैं तुम्हें पिता होने के नाती ये स्थीख दे रहा हूं, तुम भी अपने बच्चों को यही से दूर। नमस्कार, मैं कवीता उनियाल, आप देखरें मीडिया टूरे टीवी, हैदराबाद के 12 साल के छात्र, मोहमद हसन अली अपनी विशेश प्रतिबा के धनी हैं, एक तरफ इतनी छोटी उमर में बच्चे काटून देखने वा खिलोनों की मांग करते हैं, लेकिन 18 अक्षा के 12 साल के छात्र हसन ने इतनी छोटी उमर में एक रबोर्ट बनाया है, जो इंजिनिर्म छात्रों को पढ़ाने के साथ साथ घर के कामों में भी मदद करता है, खाफ बात तो यह है कि हसन ने ये रबोर्ट केबल 15 दिनों में बनाया है, हसन ने बताया कि वो खुद पहले इंट चात्रों को पढ़ाते हैं, हसन ने बताया कि वो पिछले दो साल से पढ़ा रहे हैं, मेरे लिए इंटरनेट एक सीखने का संसाधन है, मैं फीस नहीं लेता, क्योंकि मैं अपने देश के लिए कुछ करना चाता हूँ 12 साल के मुहमद हसन अली खुद आटवी कक्षा के चात्र के बावजुद सिविल मेकेनिकल और इलेक्ट्रोनिक इंजिनिरिंग के चात्रों को पढ़ाते हैं, हसन अली ने बताया कि वो अपने देश के लिए कुछ अच्छा करना चाते हैं, हसन अली ने शुकरवार को बताय में इंजिनिरों को ड्राफ्टिंग और डिजाइनिंग सिखाता हूँ है बंडारी करे नंदी किस्सावारी संबुना आप करे हो जंगरना आप करे इं महिना के पगार मिल गल का सोदो लोग बहो जल्दी बतावा सोपिं करादो जानो पीजा खिलादो प्यारी की निसान येत चैन बनावादो हट पैसा देखा ली नाकिंगर फरमाई से चालू हो गोई डाक्टर साहेब का अरे देखिये ने हम अरसीना में बहुते दर्द है सिगरेट पिते हो हाँ पर गोल्डे फलेक मंगवाईएगा तो जोटा से दुनिया को दिखने आजा वो लड़े की आदे आदे अराम कोड बाबी उतरें पिया पिया क्यों है रुलादिया येकरा माई के कों अंडेर मा होती है रे रुलादिया क्यों है